मैं हूँ स्वाथी रायना आज हम खास तोर से चर्चा करने वाले हैं ओपन एंडेट और क्लोजड एंडेट म्यूचल फंड की आम तो पर अब जब किसी म्यूचल फंड में निवेश करते हैं जहां पर आपको किसी भी समय निवेश करने की आजादी होती है उन्हें ओपन एंडेट म्यूचल फंड कहा जाता है इसके उलट क्लोज एंडेट म्यूचल फंड के अपने अलग फीचर्स होते हैं जो आपके लिए जानने और समझने बेहद हैं जरूरी इन्हें के फीचर्स पर और कौनसा फंड आपको ज्यादा रिटर्न कमा कर दे सकता है कहां पर निवेश फायदेमंद है इनके अपनी अपनी खासियत क्या है ये समझते हैं आज अपने है इस खास शो में हमासा दो खास महमान है परिचर करा देते हैं हमत रुस्तगी CEO वाइस इन्वेस्ट प्राइविट लिमिटेड और धवर कपारिया डारेक्टर मैनेश पोर्टफोलियो मॉनिंग स्टार अब दोनों का ही स्वागत करते हैं और सबसे पहले हम अगर हेमन जी से शुरुवात करें अपने इस शो की समझता जरूरी है ओपन एंडिड और क्लोज एंडिड फ़ंड की हम यहाँ पर बात करते हैं इमन जी तो सबसे पहले बेसिक से शुरुवात करते हैं क्योंकि जो आम निवेशक है उनको कन्फूजन ना हो जाए कि आखिरकार ये क्या कोई mutual fund का कोई नया प्रकार है तो आप से समझेंगे open ended जो mutual funds है वो कैसे होते है स्वाथी देखे हम यहाँ पर बात कर रहा है कि structure की generally हम बात करते हैं कि किस तरह के fund हो equity में किस तरह के fund हो debt में किस तरह के fund हो hybrid में अभी हम बात कर रहे हैं कि mutual fund की schemes हम का structure क्या है जैसा आपने बिल्कुल सही कहा close ended funds भी है उसमें open ended funds भी है अगर मैं open ended funds की बात करूं तो basically वो funds जो आपको यह flexibility देते हैं कि उन funds में कभी भी आप अपना पैसा निवेश कर सकते हैं और कभी भी अपना पैसा आप redeem करके वहां से निकाल सकते हैं और जिस price पे आप invest करते हैं और जिस price पे आप पैसा बहां निकालते हैं वो होता है एने वी लिट तो basically मतलब क्या हुआ कि आपके investment की जो value है उस दिर उसके इसाब से या तो आप पैसा निकाल सकते हैं या तो आप पैसा invest कर सकते हैं इसमें सबसी बड़ी flexibility क्या होती है कि अगर आप एक discipline तरीके से invest करना चाहें आपको ये flexibility चाहिए कि कभी भी हमें पैसा चाहिए तो हम निकाल पाएं तो open-ended funds आपको वो flexibility देते हैं यानि इसमें कोई एक कोई fix maturity नहीं होती है ये open-ended बतलब ये fund हमेशा रहता है आपको अपना timing decide करना है कि कभ आपको invest करना है किस तरीके से करना है और कभ आपको उस fund से निकलना है तो और ये भी कहना चाहूँगा यहां पे कि maturity of the scheme जो है इसमें वो open-ended funds है क्योंकि कहीं ना कहीं जो flexibility investor को चाहिए वो यहां पे मिलती है open-ended fund के बात भी धवल हमारे साथ है शो में शामिल हो चुके है close-ended fund क्या open-ended fund के एकदम opposite होते हैं ये जानेंगे और जो usually हम NFOs देखते हैं new fund offers देखते हैं उसमें usually कहा जाता है कि एक तय अवधी में ही आप निवेश कर सकते हैं तो क्या हम माने close-ended funds एक particular period में ही क्योंकि निवेश होता है इसलिए उनके जो features के लिहाज से या उनके निवेश के लिहाज से वो एक उसनके निवेश करने का तरीका तोड़ा अलग है open-ended funds से हाँ बिल्कुल नॉर्मली जो हम दिखते हैं कि close-ended funds जो है उसमें दो चीज़े होती है बहुत जरूरी चीज़े होती है नॉर्मली एक short period के लिए या short अवधी के लिए वो आपको इंवेश करना है निवेश करना है तो एक short period के लिए normally open रहते हैं और जो दूसरा है जो उसके मेरी साब से जो ज़्यादा important feature है close-ended funds का कि आप जब चाहिए आप exit नहीं कर सकते तो इसका यह मतलब होता है कि समझीजे मेरी साब से जो ज़्यादा important feature है close-ended funds का कि आप जब चाहिए आप exit नहीं कर सकते तो इसका यह मतलब होता है कि समझीजे three years या five years close-ended funds होते हैं तो यह जो holding period है उस period में आप वो फंड से exit नहीं कर पाते हैं तो इससे मदब आप आपी liquidity कम हो जाती है लेकिन इसका जो इसके जो कुछ फाइदे है वो है कि आप एक disciplined way से आपका investment वो fund में आप निवेश करते हैं और वो fund में time horizon के इसाब से आप उसको continue कर सकते हैं investment के लिए काफी बार हम यह देखते हैं कि investors जो market के उतार चड़ा होते हैं उसके मुताबिक काफी बार fund से exit करना चाहते हैं या फिर फेक्टर है वो आ जाता है तो गलट time प exit कर देते हैं market से तो यह जो factors है वो close ended funds में आपके investment को impact नहीं करेंगे कि आप exit नहीं कर पाते हैं तो यह के साब से आपका investment वो disciplined way में आपका time horizon है वो इससाब से आप invest कर सकते हैं और दूसरा जो फाइदा है fund manager को यह फाइदा है कि उसने भी पता है कि अभी आप तीन या पा वो उसी में आप invested रहेंगे तो वो भी अपनी investments वो इसाब से प्लान कर सकते हैं Absolutely यहाँ पर एक बात हिमन जी मैं आप से समझूँगी क्योंकि एक maturity अवधी तक आप इन funds से निकल नहीं सकते जब हम closed ended fund की बात करते हैं नाम सही आसानी से समझा रहा है open ended fund और closed ended fund ये तो हमारे सामने बात clear हो गई कुछ examples के जरीए हिमन जी अब बता सकते हैं कैसे कैसी schemes होती हैं जो की closed ended funds में आती है In fact अगर हम equity में ही देखें ELSS जिसमें तीन साल का lock-in होता है आपको compulsory तीन साल रहना ही रहना है क्या हम उसको closed ended fund मानेंगे क्योंकि कई लोगों के दिमाग में ये definitely सवाल उठ रहा होगा कुछ solution oriented funds होते हैं retirement oriented funds या फिर children oriented funds जिन में 5 साल का lock-in होता है क्या उन्हें भी closed ended funds माना जाएगा basically जिन funds में एक lock-in period होता है और इसके अलावा कैसी schemes closed ended fund के अंतर गताती है स्वाधिया इंक बहुत important सवाल है क्योंकि हम हमने देखा कि किस तरीके से जो structure है closed ended funds और open ended funds का अगर हम बात करें कि किस category scheme जो है वो इस structure में आती है पहले तो देखें दो जो prominent categories है वो है basically fixed maturity plans और target maturity fund यहां पर हमने देखा है कि majority जो scheme होंगी सारी की सारी जो scheme है क्योंकि एक concept ही ऐसा है अगर हम fixed maturity की बात करें तो fixed maturity में fund manager क्या करते हैं आपसे पैसा mobilize करते हैं पिर और अपनी जो duration होता है fund का उसके हिसाब से security चुनते हैं या तो उनकी maturity इतनी होती है या फिर बची maturity इतनी होती है उसका फाइदा यह है कि वो आपको कहीं न कहीं एक predictable return देते हैं जो market में volatility होते है interest rate से उससे उससे आपको बचाते हैं उसी तरीके से अगर हम देखें target maturity की अगर हम बात करें यह passively manage debt funds है जो basically debt index को track करते हैं यानि जब वो mature होगा उसकी securities आपकी scheme भी mature होगी तो यह prominent दो category आपको यहां पर देखने को मिलेंगी और यह I think important as an investor समझना कि यह structure है यह सरफ close-ended structure में ही काम करेगा यह open-ended structure काम नहीं कर सकता है हाला कि जो target maturity उसको open-ended fund कहते हैं लेकि वो खदम तब होता है जब उसकी जो bond है वो mature हो जाते हैं दूसरा आपने कहा कि अगर हम ALS में डालते हैं या फिर हम solution oriented funds में डालते हैं वहाँ पे आपके लिए lock-in period है एक तो इसलिए कि आपको tax saving अगर होती है वहाँ पे तो definitely opportunity अगर हम ALS की बात करें तो तीन साल का mandatory lock-in period है आपका लेकिन structurally जो fund है ज्यादा तर जो fund है open-ended है यानि वह पाकी investors से पैसा ले सकते हैं जिन investors ने तीन साल complete कर दिये वह exit कर सकते हैं लेकिन as an investor आप क्योंकि आप tax benefit ले रहे हैं तो आपके लिए वो lock-in period हो थोड़ा सा फरक है structure open-ended है लेकिन वो lock-in period है वो एक close-ended fund नहीं है similarly अगर स्ट्रेशन-oriented funds की बात करें मानले जी आप retirement किसी fund में डालते है वहाँ पे भी again tax benefit अगर आपको मिलता है तो आपके लिए वो lock-in period है और obviously वो तभी काम करेगा जब आप उसमें बने रहेंगे तो यह थोड़ा सा फरक है और जैसा मैंने का एक और category है जो close-ended में आती है even equity fund आपको मिलेंगे जो thematic funds होते है अगर मालीजिए fund manager को लगता है या fund house को लगता है कि अभी small cap में डालने से फाइदा होगा और यह पैसे को अगर lock करें वो इसमें अच्छा return मिल सकता है या कोई ऐसा team है जो उनको लगत दिफरेंट है close-ended structures और इसी से धवल एक बात जो समझ में आ रही कि जो दोनों ही schemes में फर्क है वो liquidity का बहुत बड़ा फर्क है अब जैसे हम open-ended funds में देख रहे है liquidity बहुत high मानी जाती है close-ended fund में lock-in period क्योंकि है उस अभधित तरक ही आप निवेश कर सकते हैं तो liquidity बहुत ही कम है यह एक बड़ा criteria हम मान सकते हैं किसी निवेशक के लिए जिसको एक open-ended या close-ended fund को चूज करना है liquidity को किस लिहाज से समझे हम यहाँ पर दोनों ही जब funds के हम comparison की बात करते हैं तो करीबन समझ भीजे एक छे मैने आए एक साल में या कभी भी पैसा लग सकता है जो मैं invest कर रहा हूं तो मुझे withdraw करके मेरे कोई goals है उसका time period पोड़ा uncertain है या certain भी time period हो तो उस हजब से liquidity काफी जरूरी हो जाती है कि मुझे घर खरीबना है समझ भीजे और मैं property देख रहा हूं तो इस situation में फिर आपको open ended structure नहीं जाना चाहिए आपको lock-in करके fixed maturity plans वगेरा जो है ताकिस maturity उसमें जाना सही ही नहीं होगा अब उस रजब से आप open red funds ही select करें लेकिन equity funds में हम देखे तो इसमें दो option हो सकते हैं तो जैसे मैंने पहले कहां काफी investors जो market के उतार चड़ा है उसके साथ उनका behavior भी change हो जाता है तो काफी बार वो गलत time पे जब market correct होता है तो भी exit कर देते हैं तो उनको discipline maintain करने के इसाब से आप close ended fund ले सकते हैं जिसमें आप आपको option नहीं है withdraw करने के लिए तो फिर आप market के उतार चड़ाओ में आप वहाओ में नहीं आते हैं तो वह भी benefit हो सकता है लेकिन एक जो downside है close ended funds की जिससे on the equity side भी यह देखा जाता है कि काफी बात जब funds underperform कर रहे हैं समझ जी जिन एक दो या तीन साथ के लिए underperform कर रहे है वह जो और उसका time period जो है अवधी जो है पाच सार की जा है तो फिर आप withdraw नहीं कर पाएंगे उससे तो वह भी एक समझना जरूरी है कि समझ जी जी आप close ended fund में allocate कर रहे हैं आपका पैसा तो इस सर्टन प्रोपोर्शन ही allocate करें जो आप तो confidence हो जो फंड मैनेजर में या फंड हाउस में क्यों आपाच सार में अच्छा performance दिखा सकते है या या वो साइकल के हिसाब से चल सकते है तो फिर आप आप सिलेक कर सकते है लेकिन यह कुछ और अद्वांटेजेज और डिसद्वांटेजेज भी है close ended funds में अगर track record की बात करें हेमन जी open ended fund जितने भी है जो maximum mutual funds है वो open ended funds ही है मतलब जिनमें अभी maximum निवेशकों का निवेश होगा उनका एक proper track record available है जो लोग one of the parameter समझते हैं और यह बहुत important पैमाना है किसी भी fund को जाचने का परकने का एक लंबर track record आपके पास है previous performance का और बहुत सारे चीज़े जो देखकर परक कर एक fund को चूज कर सकते हैं क्या यही आजादी close ended funds में निवेशकों को मिलती है एक close ended fund को चुना कैसे जाए स्वाथी जैसे मैंने पहले कहा कि अगर हम equity की बात करें तो ज्यादा तर जो आपको close ended fund मिलेंगे वो कहीं या तो एक particular market segment में invest करते मिलेंगे या तो फिर किसी theme को follow करते मिलेंगे तो obviously क्योंके close ended fund है और आप सिरफ जब आता है तभी invest कर सकते हैं और till maturity आपको उसको hold करना अफकोस आथिंग यह definitely करना चाहूंगा कि जो close ended funds है उनको list करना compulsory है लेकिन वो जो exit जो मिलता है वहाँ पर बहुत ही inefficient है क्योंकि एक तो आपको बायर मिलना वहाँ मुश्किला और जो price discovery जो होनी चाहिए वहाँ पर वह आपको नहीं मिलती है तो लिक्विडिटी होते हुए भी वह आपके किसी काम की नहीं है तो ए तीन या पांच साल तक यह तीम में अच्छा पैसा बन सकता है तो अब वो एजे consumption थीम को आपका track record मिल जाएगा यह fund क्योंकि यह fixed period का है आपको track record नहीं मिलेगा उसको अगर हम एक open hundred fund से compare करें तो वहाँ पर जैसे हमने का यह perennial permanent fund है वहाँ पर आप देख सकते हो कि different market phases में किस तरीके से किस efficiency से fund manager ने उनको tackle किया किस तरह के changes किये क्या वो आपको उस volatility के period में कहीं protect कर पाए या नहीं कर पाए I think उसमें काफी चीज़ें जो आपको मिल जाती है आप उसका beta देख सकते हो आप उसका standard deviation देख सकते हो काफी parameters पे उसको आप देख सकते हो किस तरीके से उसने perform किया और फिर आप decision देख सकते हो बिल्कुल performance जो है एक important criteria of course हमेशा कहते हैं कि short term performance मत देखिए long term देखिए but problem close and rate में क्या है क्योंकि historical data आपके पास नहीं होता है तो यह जो track record है वो दिखना बहुत मुश्किल है तो कहीं न कहीं आपको fund manager की thinking उनकी जो सोच है कि यह team काम करेगा यह segment काम करेगा उसके हिसाब से जाना होगा आप उसके track record के लिए आपके पास देखने के लिए उस समय पर at अगर data के जरिया या example के जरिया बता पाएं close ended versus open ended funds का जो return performance रहा है जो return रहा है पिछले कुछ समय का उसमें क्या कुछ disparity हमें नजर आती है उसके जरिये क्या निवेशक चुनाव कर सकते हैं इन दोनों ही funds में से वो थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि जैसे open ended funds का continuously open है उनकी NAV daily publish हो रही है तो आप उसका track record देख सकते हैं close ended funds का challenge यह कभी-कभी हो जाता है कि वो depending on the cycle कि कि period पे आख इस point of time पे वो launch हुए है तो समझ लीजिए you know market peak पे आसपास launch हुए है जब market peak levels पे है समझ लीजिए कोई small and midter fund है जो peak level पे launch हुआ है close ended fund तो उसका track record आपको अच्छी तरह से analysis करना तोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो at a certain point of time in the cycle वो launch हुए है तो आपको exactly और और जैसे हम बात कर रहे हैं कि जादा करके equity side में जो funds आ रहे हैं वो आजकल open ended funds आ रहे हैं तो आपके पास हुआ है वो अलगों सकते हैं और जो पूल of funds है जो available funds है वो फोड़े limited है इंडस्टी और आखरी बस सवाल आपसे यह होगा हिमत जी इस पर कि जो निवेश करने का तरीका है open ended funds में बेहदी आसान है आप S.I.P कर सकते हैं एक मुष्ट आप रकम निवेश करके open ended fund में आप entry कर सकते हैं close ended fund में निवेश का तरीका क्या यह बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कास होती है आप देखिए open ended fund में आपके पास flexibility है आप लमसम इंवेश कर सकते हो आप systematically S.I.P के द्वारा इंवेश कर सकते हो इसमें और भी facilities है आपके पास एक stage पे आगे अगर आप चाहें तो systematic withdraw plan से पैसा निकाल सकते हो या फिर liquid fund से आप किसी equity fund में invest करके systematic transfer plan से कर सकते हो तो यह काफी सारी flexibility है जो आपको open ended funds में मिलती है close ended fund में देखे जब वो fund शुरुआत होती है जानी जो उसका NFO आता है वही एक समय है जब आप funds से directly units करीद के उस fund में invest कर सकते हो उसके बाद जो भी उसका tenure है उतने period में उस fund से directly ना तो आप खरीद सकते हो ना तो units को वापिस बेच सकते हो तो अगर आपको invest करना है तो आपको एक एक ही time पे invest करना होगा और सबसे बड़ी मुझे रखता है वो drawback भी आपके as an investor आपके लिए होता है तो अगर माल दीजे unless आपके पास एक lump sum पैसा है आप उसमें invest नहीं कर सकते दूसरी बात अब lump sum invest करते हो तो कहीं न कहीं एक तरीके से वो market timing होता क्योंकि अगर आप किसी theme को follow कर रहे हो और किसी segment में आप invest कर रहे हो जैसे दावल ने बिल्कुल सही का अगर माल दीजे आप एक particular category के fund में invest कर रहे हो तो वहाँ पे अगर वो आपके पास पैसा नहीं है लबसम और वो फिर कहीं न की market timing हो जाएगा अगर peak पे आपने पैसा invest कर जैसा रहाने का तो फिर आपको return नहीं मिलेगा तो यह एक बड़ा issue है और अगर माल लीजे आप systematically किसी theme में invest करना चाहते हो close ended में तो भी आप नहीं कर पाएंगे तो मुझे रहता है काफी सारी limitations है especially जब हम close ended fund में investment की बात करते हैं ओके चले यह तो open ended और close ended funds की बात हुई एक break के लिए हाँ पर रुकेंगे और break के बाद आज हमारे mutual fund guide के खास segment में आपको बताएंगे NFO यानि new fund offer में निवेश सही या नहीं बने नहीं मारसा mutual fund guide में आज हम आपको बताएंगे NFO यानि new fund offer इसमें निवेश करना सही है की नहीं है हमारे साथ लगातार खास महमार बने हुए हैं हेमन्त रुस्तगी wise invest private limited से और morning star से धवल का पाडिया हेमन जी NFO new fund offer जब भी कोई mutual fund company एक नया fund लाती है वो NFO के जरिये लाती है उसकी पेशकर्ष करती है तो मैं आप से जाना चाहूंगी NFO क्या होता है और इसमें NFO period में निवेश करना सही होता है जैसे हमने अभी बात की structure की close ended funds भी होते हैं तो हर funds की जब शरुवात होती है वो होती है न्यू फट ऑफर के पीरिड के दौरदान यानि एन फो पीरिड यानि कुछ दिनों के लिए और सेवी ने काया कि जो maximum period है नफो को पंदा दिन हो सकता है तो फंड हाउस को जब धी को starting point देखें जैसे हमने बात की पहले अगर open ended funds है तो यह जब NFO period ख़दम होता है उसके कुछ जुनों के बाद फिर से आप ने वी के basis पे आप या तो fund की units को खरीज सकते है या तो बेस सकते है आपकोस close ended में आप उसके बाद कोई transaction नहीं कर सकते है तो I think जो इसको अगर हम सम stage पे वो शुरुआत करती है अब आपको यह देखना है कि जो fund है mutual fund में जो launch किया है क्या आपके लिए वो suitable है देखें से भी ने कहा है कि आप equity fund में जैसे 10 category है hybrid में 6 category है एक से ज्यादा कर सकते हो तो fund houses को जब लगता है कि अगर हमें यह allowed है इस category में फंड करने के लिए हमारे पास यह gap है या इसमें potential है तो वह एक fund की शुरुआत करते है एन फो से as an investor आपको यह देखना है कि वाकई में क्या यह जो नया fund है इसकी जगह आपके portfolio में है कि नहीं अगर आपके पास दूसरे fund है जहां track record देखे आप invest कर सकते हो हां अगर कोई नया theme है जैसे हमने अभी बात की कि FMP हो सकती है मालीजे तो आपको NFO में invest करना ही पड़ेगा क्योंकि उसके अलावा फिर आप FMP में participant नहीं कर पाऊगे इस तरह का fund है उसकी suitability कितनी है और फिर डिसाइड कीजिए कि उसकी जगह आपके portfolio में है की नहीं ओके और धवल आपसे जानेंगे किसी के portfolio में NFO period में या फिर एक नया fund आप advice करेंगे एड करें वो या पिर जैसा कि हमन जी बता रहे है कि किसी fund का track record build-up हो जाए कम से कम 3 साल का track record build-up हो जाए उसके बाद add करें या पिर आपके नजर में कोई ऐसा वज़ा हो सकती है कि NFO period में निवेश करें portfolio में क्या वज़ा हो सकते है किसी NFO को शामिल करने की एक तो यह वज़ा हो सकती है जैसे हमन जी ने कहा कि आपको समझ जी जी FMP में invest करना है तो NFO period में ही करना होगा उसके अलावा equity site में मैं देखू तो समझ जी जी कोई unique या अलग theme है तो फिर आप एक बार उसे consider कर सकते हैं वो already समझ जी जी इंडस्ट्री में उस तैप की ज्यादा थीम्स ने कोई sectoral fund है कोई thematic fund है तो फिर उसको आप फिर भी एक बार consider कर सकते हैं लेकिन यह एक टेकना जरूर रही उसके साथ क्योंकि जैसे हमने कहा कि इने पो है तो उसका track record नहीं है तो एक चीज जो जाज सकते है या अनलाइज कर सकते हैं कि जो fund manager है उसका previous track record कैसे रहा है वो दूसरे funds समझे जीए वो normally ऐसे होगा कि वो दूसरे funds भी manage कर रहे होंगे वो fund house में और कहीं में तो वो जो funds manage कर रहे है और अनका track record कैसे रहा है वो एक आप consider कर सकते हैं अदर्वाइस जनली हम सोचते है कि जो आपका portfolio का जो core holdings है या जो main holdings है portfolio में उसमें आप जो you know pride and respect जो track record की साथ जो funds है उसी में इंडेस्ट करें तो बेहतर हो okay तो नफो में निवेश करने का तरीका और नफो में आपको निवेश क्यों करना चाहिए actually कब करना चाहिए यह जानकारी हमने समझी और ली हमारे आज के दो खास महमान से हेमत रुस्तगी और साथी धवल का पाड़िया आप दोनों का बहुत धन्यवाद करेंगे हमार साथ मनी गुरू की आज के इस खास पेशकश में शामिल होने के लिए तो मनी गुरू में आज के लिए बस इतना ही रुखते हैं ब्रेक के लिए बने रहे हमार साथ और देखते रहे हैं जीपस्ति